हेलो नमस्ते, आप दिपाली गोयल, स्वागत करती हूँ आप सभी का साइंस मेजिक पर तो students, आज की क्लास में मैं आपको बताने वाली हूँ एक important question जो की 2017 या 18 के exam में पूछा गया था ठीक है, उससे पहले कभी ये करवाया नहीं जाता था general science में, बट उसके बाद से ये important हो गया है Alleles of different blood group, यानि की students, देखे, Alleles क्या होते हैं, इसकी detail के लिए आपको wait करना होगा क्योंकि वो हम पढ़ेंगे heredity chapter में, यानि जब हम अनुवाशिक्ता पढ़ेंगे, तब हम उसके बारे में पढ़ेंगे लेकिन फिलहाल के लिए आप ये जान लीजिए, कि Alleles एक तरीके से कुछ चिन हैं, कुछ symbols हैं, जो की blood को फिलहाल दर्शाने के लिए इस्तमाल हो रहे हैं जैसे कि मैं बोल सकती हूँ कि इनसान या तो लंबा होगा, या बोना होगा तो लंबे को दिखाने के लिए एक symbol यूज़ किया जाता है, एक चिन ही यूज़ किया जाता है, और छोटे को दिखाने के लिए एक चिन ही यूज़ किया जाता है, वो क्या है, Alleles उसी तरीके से blood group के भी allele होते हैं, हर blood group के दो allele होते हैं, ठीक है तो चलिए पढ़ते हैं, हमारे पास चार blood group हैं, A B AB और O, अब मैं बताती हूँ allele, देखो I A I, A, ये क्या है दो allele हैं, किसके? A के, ठीक है A को लिखने के लिए ये alleles इस्तेमाल किये जाते हैं, लेकिन कब इस्तेमाल किये जाते हैं, जब हमें जानना हो कि मा का blood group ये है, पिता का blood group ये है तो बच्चे का blood group क्या होगा? ये जानने के लिए ये use होते हैं, ठीक है? लेकिन वो आपसे कभी कोई नहीं पूछेगा, आपसे सिर्फ यह अलील पूछे जा सकते हैं कि A को दरशाने के लिए कौन से अलील या कौन से चिन्ध ही इस्तेमाल किये जाते हैं तो आप बोलोगे I A I A ठीक है या फिर A के लिए इस्तेमाल किया जाता है I A I O अब अगर आपको यह I छोटे की बजाए बड़ा दिखे तो भी कोई टेंशन नी लेनी है बात A की है ठीक है तो A को दिखाने के लिए यूज किये जाते हैं यह सिंबल ठीक है B को के B के लिए I B I B या फिर I B I O ठीक है अब बड़ा दिखाओ तो कोई फरक नहीं पड़ता I B I B और I B I O A B के लिए A की यूज होता है I A I B O का कहीं पर जिकर नहीं आएगा या फिर कैपिटल में लिख दो I A I B और O के लिए होता है I O I O या फिर फिदे I I लिख देते हैं या बड़े में लिख दो I O I O या लिख दो I I तो ये हैं हमारे Alliels जो की अलग-अलग Blood Groups के लिए इस्तेमाल किये जाती है तो इसे आप Note Down कर लीजिए Exam में Question ये पूछा गया था Students शायद Blood Group A बोला गया था और पूछा गया था O के लिए कौन से Alliels इस्तेमाल किये जाते है तो आप लोग जानते हो ये किये जाते है और एक बार exam में पूछा गया था Match the following थे 4 यहाँ पर यहाँ पर लिखे हुए थे Blood Group यहाँ पर लिखे हुए थे Alliels आपको Match करने थे ठीक है तो इस तरीके से exam में एक option पुछा गया था तो आज की वीडियो में इतना ही note down कर लीजिए इसको screenshot ले लीजिए मिलेगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए चैनल को like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए Take care, thank you, bye bye